नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel SM STUDY GURU पर। आज हम चर्चा करेंगे e-RUPI। E-RUPI क्या है, आजकल बहुत ही काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, तो आपके नॉलेज पर्पज़ से और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो e-RUPI के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। योजना में आप QR code मिलेंगे, यानी कि जो गरीबों को योजनाएं मिलती हैं तो योजनाओं के जगह पे आपको कहीं ना कहीं अब QR code के रूप में आपको देखने को मिलेगा। तो ये क्या योजना है, क्या है e-RUPI, इसके बारे में हम कंप्लीट चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि ये Prime Minister Narendra Modi ji के द्वारा लॉन्च की गई digital payment solution है e-RUPI। E-RUPI क्या है, digital payment solution है जो कि NPCI, NPCI के द्वारा जो है इसको रेगुलेट किया जाएगा, यानी कि जो डेवलपिंग बॉडी है वो NPCI है। NPCI क्या है, national payment corporation of India. आपने भीम UPI का नाम सुना होगा। भीम UPI जो थी 11 अप्रैल 2016 को लॉन्च की गई थी मोदी जी के द्वारा। तो वहाँ पे क्या होता था कि आपको कोई भी पेमेंट करना हो किसी दूसरे को तो आप पेमेंट जो है आसानी से कर पाते थे। इसमें क्या है कि ना आपको जो है इंटरनेट की आवश्यकता होगी, आपको कोई QR code आया, आप जाकर के स्पेसिफिक दुकान पे वहाँ पे आप दिखाएंगे QR code, वो तो तुरंत आपको प्रोडक्ट प्रोवाइड करवा देगा। तो इसको पूरा हम समझ लेते हैं एक बार। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है e-RUPI UPI prepaid e voucher, तो ई वाउचर अगर आप किसी शॉपिंग साइट को यूज़ करते होंगे, यानी कि अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट की जो साइट्स हैं उनको यूज़ करते होंगे, तो वहाँ पे कई बार आपको वाउचर मिलते हैं। वाउचर यानी कि गिफ्ट वाउचर मिलते हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फ़ोनपे, गूगल पे यूज़ करते होंगे तो आपको रिवाइ-, रिवार्ड कोड मिलते हैं, तो उस रिवार्ड कोड को आप स्पेसिफिक दुकान पे ही यूज़ कर पाते हैं। वहाँ पे आप जाते हैं, उस उतना आपको डिस्काउंट तुरंत मिल जाता है। तो सेम यहाँ पे बात की गई है सरकार के द्वारा। सरकार क्या चाहती है कि जो, जो भी योजनाएं हैं, गवर्नमेंट की योजनाएं लाभार्थियों तक डायरेक्ट पहुंचे। अगर ये हंड्रेड रुपये का यहाँ पे पेमेंट करते हैं तो यहाँ पे हंड्रेड रुपये का प्रोडक्ट जनता के पास पहुंचना चाहिए। तो इसमें जो है कहीं ना कहीं जो सरकारी वर्कर्स हैं उनको हो सकता है नुकसान हो कहीं, क्योंकि यहाँ पे कभी-कभी होता था कि दस हज़ार रुपये दे दिए गए किसी अधिकारी को कि आप जो है क्या करेंगे कि गांव में जाकर के गांव-गांव जो है विकास को पूरा देखेंगे, क्या विकास हो रहा है, क्या विकास नहीं हो रहा है, कहाँ पे कमियां देखने को मिलेंगी, आप पूरी रिपोर्ट बना करके दीजिए। आपको इसके लिए दस हज़ार रुपये का पेट्रोल भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो ये क्या करते थे भाई साहब कि जो है पाँच हज़ार रुपये का पेट्रोल जो है यूज किए एक महीने में और पाँच हज़ार रुपये गपत कर गए। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो गवर्नमेंट होगी, गवर्नमेंट क्या करेगी कि IOC, suppose that IOC है, Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum, इन सबको जो है वो QR code भेज देगी और एक QR code इन एम्प्लॉय के जो है मोबाइल में आ जाएगा। ये QR code जा कर के किसी भी पेट्रोल पंप पे ये QR code वो दिखाएंगे और इनको पेट्रोल मिल जाएगा। अगर वो चाहें कि इस वाउचर का यूज किसी दूसरे पर्पज़ के लिए कर लें तो वो भी नहीं कर सकते। सपोज that पाँच हज़ार रुपये का इन्होंने पेट्रोल पूरे महीने में यूज किया और पाँच हज़ार रुपये का पेट्रोल इनके पास बच गया वाउचर, तो उसको किसी शॉपिंग, दूसरे शॉपिंग में यूज़ कर लें तो ये बिल्कुल नहीं कर सकते। ये जो है वापस हो जाएगा, NPCI जो है वापस कर लेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। तो ये काफ़ी अच्छा जो है इनिशिएटिव भारत सरकार के द्वारा लिया गया है। इसके द्वारा जो है आम जनता को कैसे फ़ायदा मिलेगा इसके बारे में भी हम थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। अगर आप QR code के बारे में नहीं जानते हैं तो हम QR code बता देते हैं। क्यूआर का फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स। क्विक रिस्पॉन्स कैसे, यहाँ पे एक होगी NPCI, जो डेवलपिंग कंपनी होगी NPCI, इसके पास एक कोड होगा। एक कोड जो है स्पेसिफिक कोड जो हो शॉपकीपर के पास होगा और ये होगा लाभार्थी के पास। लाभार्थी को सपोज that कि उर्वरक के लिए कोई जो है योजना सरकार के द्वारा दी गई कि आप जो है उर्वरक में एक हज़ार रुपये की सब्सिडी है, तो आप उस एक हज़ार रुपये का यूज केवल उर्वरक में ही कर सकते हैं और स्पेसिफिक दुकान पे ही कर सकते हैं। यानी कि जितनी आपके क्षेत्र में उर्वरक की दुकान पे हैं उनको QR code भेज दिया जाएगा और सेम QR code आपको भेज दिया जाएगा। वहां से आप जा करके उसको स्कैन करवाएंगे, आपको यूरिया, जिंक, डाई जो भी चाहिए आपको मिल जाएगी। इसी तरह बिजली सब्सिडी है, गैस सब्सिडी है, दवाई सब्सिडी है और महिला सशक्तिकरण के लिए भी जो है काफ़ी इसमें फ़ायदा देखने को मिलेगा। इससे क्या होगा कि आपको पता है कि डीपीएसपी में directive principle of state policy में जो वेलफेयर स्कीम की बात की गई है उसमें जो है सीधा राज्य को लाभ देखने को मिलेगा। यहाँ पे सपोज that हम महिला सशक्तिकरण की बात कर लेते हैं। किसी महिला को सपोज that अपने बच्चे के विकास के लिए जो है दो हज़ार रुपये सरकार के द्वारा दिए गए, तो उन दो हज़ार रुपये का यूज वो स्पेसिफिक बच्चे के सामान को ही खरीदने यानी कि उसके हेल्थ केयर के लिए ही खर्चा कर सकती है। पहले क्या होता था कि जो दो हज़ार रुपये दिए गए तो दो हज़ार रुपये में उसने एक हज़ार रुपये बच्चे पे जो है लगाए और एक हज़ार रुपये की जो है साग सब्जी खा गई। तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। यहाँ पे जिस चीज़ के लिए पैसा दिया जाएगा सरकार के द्वारा उसी चीज़ के लिए वो यूज कर पाएगी। इससे जो है राज्य में विकास देखने को मिलेगा और लाभार्थी को पूर्ण लाभ हो पाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। आप जो है सुने होंगे कि राजीव गांधी की सरकार थी तो वहाँ पे कहा जाता था कि सौ रुपये जो है किसी को दिए जाते हैं तो वो पहुँचते पहुँचते वहाँ पे जनता को पचपन रुपये ही पहुँच पाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आप बिल्कुल जो है एकदम डायरेक्ट टू डायरेक्ट कांटेक्ट होगा, यानी कि जो भी लाभार्थी है उसको QR code या फिर SMS के थ्रू मिलेगा। यानी कीपैड मोबाइल है तो आप SMS के थ्रू कोड आएगा, उस कोड को जाएंगे वहाँ पे दिखाएंगे तो आपको बैंक जो है उसको रिडीम कर देंगी, आपको उस पर्पज़ के लिए मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। आपका इस मुद्दे पे क्या कहना है आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपको कैसे लगी ये स्कीम और क्या आप इस पूरी बात को समझ पाए? अगर हाँ तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।